सियासी संग्राम के बीच बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, राजस्तान के सियासी संग्राम की लेटेस्ट अपडेट आपको बता रहे हैं, कॉंग्रेस आलाकमान के कड़े रुख का असर देखने को मिल रहा है, सचिन पाइलेट के साथ ही विदायकों ने जैपूर का कॉंग्रेस आलाकमान के कड़े रुख का असर देखने को मिल रहा है सचिन पाइलेट के विदायकों ने जैपूर का रुख कर लिया है एक प्रमुख विदायक मुख्यमंत्री आवास पर मुलाकात करने पहुंचे हैं मुख्यमंत्री अशोक गैलोग से मुलाकात थी है शेश विदायकों की भी शाम तक जैपूर पहुंचने की संभावना जताई जा रही है थोड़ी देर में शेश विदायक भी जैपूर पहुंच सकते हैं राजस्थान के सियासी संग्राम से जुड़ी इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं सियासी संग्राम की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं पाइलेट केम्प के विदायक जैपूर की तरफ रुख कर रहे हैं तो आपको अब सीधा लिये चलते हैं जैसल मेर जहां पर हमारे समवादाता पिंटू सिंग नरु का मोजूद है पिंटू सिंग खबरे आ रहे हैं पाइलेट केम्प ने जैपूर का रुख कर लिया है क्या कुछ लेटेस्ट अपडेट है राजस्तान की सियासत के लिहाजे से आज का दिन बहुत बड़ा है क्योंकि लगातार ये माना जा रहा था कि राजनिती गलियारों में इस बात की चार्चा थी और जो सियासी पंडित है वो भी इस बात से इंकार कर चुके थे कि क्या अब कही ना कही जो मान मनोवल वाली बात है या समझोते वाली बात है इससे मामला बहुत दूर तक निकल चुका है लेकिन कही ना कही जिस परकार से ये जो रिस्तों की जो जमी हुई बरफ थी कोंग्रेस में वो कही ना कही पिगलती वी नजर आ रही है और माना जा रहा है कि जो ये पूरा सियासी गटना करम चल रहा था और ये जो अंदरूनी उठा पटक थी वो अब थम सकती है इस वक्त की जो सबसे बड़ी खबर वो है कि जो कही ना कही जो असंतुष्ट विदाइक थे या जो सचिन पाइलेट के साथ जो विदाइक राजस्तान से बाहर थे उनमें से एक वरिष्ट विदाइक कददावर नेता हैं वो मुक्यमंतरी आवास पर पहुंचे हैं और सिये मशोग गलो से मुलाकात कर रहे हैं और वापसी की रिक्वेस्ट कर रहे हैं जिस प्रकार से लगातार मैं आपको बता रहा हूं कि ये कहा जा रहा था कि अब जो कहीं न कहीं ये कह सकते हैं कि सचिन पाइलेट की वापसी हो सकती है बागी विदाइकों की वापसी हो सकती है तमाम जो सियासी पंडित हैं वो भी इस बाद से इनकार कर चुके थे लेकिन कहीं न कहीं एका एक ये पासा पलडता है और अब ये माना जा रहा है कि कहीं न कहीं जो समझोता है वो हो चुका है उप पूरू उपके मंतरी जो सचिन पाइलेट है उनकी मुलाकात हुई है ये कहीं न कहीं है एहम है और काफी संदेश आज इस मुलाकात के बाद जा रहे हैं माना जा रहा है कि जो सरकार गिराने की जो साजिस कर रहे थे वो लोग वो कहीं ना कहीं बैकपूट पर है और मुखे मंत्रिय अशोगेलोत की सालिंता ने उनकी सियासी रणनीती ने और उनकी जो कहीं ना कहीं जो राजनीती करने की एक तरीका है वो आज कहीं ना कहीं एक बा पहुंचे और माना जा रहा है कि जो कुछ और विदाइक हैं जो नाराज विदाइक थे जो राजस्थान से बाहर ठहरे थे वह भी देरात यहां पर पहुंच सकते हैं और जो तमाम जो यह राजनीती घटना करम चल रहा था उसका विदानसवा सत्तर से पहले ही विराम लाग स जिस परकार से आज इस मामले को समाला और कही ना कई मामला फिर जो पूरी बात है वो बनती वी नजर आ रही है तो राजस्तान की सियासत के लिए आजे से यह बड़ी खबर है और सबसे बड़ी बात उस कारेकरता के लिए और उस राजस्तान के उस नागरी के लिए जिसने अपने वोट से सरकार को चुनी थी और जिस कारेकरता ने अपना खून पसीना भायता सरकार बनाने के लिए वो कही न कही मायूस था जिस परकार का गटना करम एक मैने से चल रही पूरे राजस्तान में चल रहा था वो कहình weten मायूस था लेकिन अब कहीं ना कहीं उस कारयकरता के चेरे पर भी ःश्मक देखने को रही है और जो तमाम जो नेथा थे वो मायूस थे इस गुटपाजी से इस विरोध से इस अंतरदों से उनके कहींगें थोड़ी खुशी नजर आ रही है लेकिन फिलाल अभी सब कुछ साफ नहीं हो पाया है आशिर क्योंकि बात बनी है कुछ विदाई के आँ पर आ रहे हैं सचिन पाइलिट का क्या रूख रहेगा मुलाकात के बाद क्या सरते रखी है किस परकार का समझोता होगा ये जब आलाकमान कहीं जो कमेटी तै करेगा और लेकिन सब चीजों पर विराम लग रहा है और कोंग्रेस ने आज एक बार फिर कहीं कर दिया है कि अभी भी जो एक जमाने में देश की जो सबसे पुरानी पार्टी है कई ना कहीं कह सकते हैं कि राजस्तान की सियासत में पार्टी फोरम पर कॉंग्रेस का ये मामला सुलस्ता वा नजर आ रहा है जी आशिश जी बिल्कुल पिंटो सिंग वहाँ पर जैसल मेर में कॉंग्रेस विदायकों का कैम्प लगातार जारी है कॉंग्रेस के दिगज नेता प्रदेश प्रभारी अविनाश पांडे डेरा डाले हुए हैं साती साथ रनदीब सुर्जेवला वहाँ मौजूद है अविनाश पांड देखिए अभी सब कुछ कहना फिलहाल जल्दबाजी होगी आशिश लेकिन हाँ ये माना जा रहा है कि अब कहीना कहीं बरफ विगल रही है अम सुरुवाती दोर से हम देखें करीब एक मैना हो गया जब से बगावती तेवर अपना है तब से माना जा रहा था कि इस लेवल एक मैने बाद में ये सपष्ट हो गया है कि सचिन पाइलेट ने राहुल गांदी से मुलाकात की और अपनी जो नाराजगी थी वो प्रकट की और कहीं ना कहीं अब जो दूसरे नाराज विदाइक थे वो भी अब कहीं ना कहीं वाप से आने के संकेत उन्होंने दिये हैं औ अगर वापसी होती हैं तो कहीं सवाल इस सियासी गलियारों में पैदा होते हैं हर आदमी के जहन में इस सवाल पैदा होते हैं कि आखिर अब क्या होगी सचिन पाइलेट की क्या भूमिका होगी और जिन मंत्रियों को बर्खास किया उनकी क्या भूमिका होगी और संग्ठन क किस प्रकार की भूमिका रहेगी यह सवाल सबके जहन में है अगर सचिन पाइलेट लम्बे समय तक कही ना कहीं जिस प्रकार से उन्होंने बाड़े बंदी की और उन्होंने जो रूख अपना है के साथ जो विदाइक थे तो साब तोर पर कही ना कहीं उनकी भी कुछ मांगी होंगी उनकी मांगों पर किस परकार की सैम्ती बनती है और हाई जो आला कमान है वो किस परकार से इस पूरे समझो तक किस परकार से करते हैं क्या उनका डिसीजन रहेगा यह देखने वाली बात है लेकिन फिलहाल जो कारेक करता और जो विदाई कहीं ना कहीं जो दुखी थे इस पूरा घटना करम से उनको कहीं ना कहीं रहत मिली है जो तमाम यहां पर कहीं विदाईक थे जैसल मेर में जो चाते थे कि इस पर पूरा इराम लगें वो कहते थे हमेशा कि सचिन पाइलेट भी हमारी यूवान नेता है हम विक्तिकर तोर पर उनको पसंद करते हैं लेकिन पार्टी नहीं चोड़ सकते पार्टी से हम दगा नहीं कर सकते वह चाहते हैं कि सचिन पाइलेट अभी भी वापस आए कि सुबह क्या समझोता हुआ है सचिन पाइलेट के बयान का सचिन पाइलेट क्या कुछ कहते हैं यह देखने वाली बात होगी लेकिन फिलाल जिस परकार से जो असंतुष्ट विदाइक थे वो अब लोट रहे हैं और माना जाला कि बड़ी तादात में और भी विदाइक आदेर रात तक एक विदाइक ने जो मुलाकात की है यह कही ना कहीं मुख्यमिंत्रिय शोगेलोत के रणनीतिक विजय कह सकते हैं कि 14 अगत को जो विदान सबा सब्सक्र शुरू हो रहा था यह एक कही ना कहीं राजस्तान की सियासत के लिए एक एतियासिक दिन हो सकता था लेकिन उससे पह किस परकार के बदलाओं होंगे क्या कुछ होने वाला क्योंकि सावाल काफी कुछ खड़े हो रहे हैं आम लोगों के बीच में सियासी गलियारों में कि अब पाइलिट की भूमी का क्या रहेगी जो बरखास जो मंत्री हुए उनकी क्या भूमी का रहेगी उन सब चीजों को लेकर हाला जो आला कमान है वो किस परकार से समंझे से बिठाएगा यह सब देखने वाली बात है लेकिन फिलाल कहीना कहीं जो यह पूरा अंदुरूनी जो लड़ाई थी वो कहीना कहीं मुझे थम्ती भी नजर आ रही है और राजस्तान कोंग्रेस के कारेकरता के लिए कही कहीं मायूश नजर आ रहा था जी आशिश जी बिलकूर पिंटो सिंग यहां पर एफाई आर दज होती है राष्ट दो की धारा लगती है उसके बाद नोटिस जारी होते हैं नोटिस तामिल कराने के लिए जैसे ही भेजे जाते हैं उसी के साथ बगावत के सुर देखने को म मामने आई तो उसमें कहीं यह एफाई आरी तो बीच में कारण नहीं थी कि जिसको देखते हुए जिसके चलते राष्ट दो की धारा को देखते हुए उन्होंने अलग से कैंप बना लिया और कॉंग्रेस से अलग हो करके बागी हो करके बैठ गे थे और जैसे ही धारा हटी अब मामला एसोजी ने एफार लगा करके क्लोज कर दिया है सिर्फ एसी भी इस मामले में ब्रस्टाचार के मामले में जाच में जुटी है जिस भमला शर्मा विधायक को एसोजी एसी भी तलास कर रही थी होटलों में जा रही थी दबिश दे रही थी हर्याना में वो विध विदायक आज शाम को सीमर पहुंच जाते हैं सीमर में सीम से मुलाकात करते हैं और अब माना जा रहा है कि घर वापसी होने वाली है क्या कुछ कहेंगे इस पूरे अगटना क्रम पर कर भेघुने कखा कि सरकार और उनी के विदायकों पर उनी की मुख्यों मंतरी पर संदे किया रहा है उन पर इस परकार के एसोजी को डाय चारण कर कि हम पर राजदरो का कर वर उन्हें घ्राज कि यह मटर यह विदाया पर हमें कहीं न कहीं हमें जिस परकार से नोटीज दिया गया हमारी सरकार ने वो उसको लेकर नाराजगी थी लेकिन जिस परकार से अभी थोड़े दिन पहले मुख्यमंत्री अशोग गहलोत ने जो राजदरों वाला मामला कहीं वापस लिया तो कहीं न कहीं ये भी कारण हो स मुख्यमंत्रिय शोगलोत की एक रंडिती विजे हैं वो लगातार कहते रही कि राजस्तान की सियासत में एसे लोगों की कोई जगए नहीं है राजस्तान की सियासत इस परकार की कभी रही नहीं है और उन्होंने पत्तर लिखा सबी विधायकों के नाम कि चुनीवी सरकार को गिराना ये कहीना कहीन लोगतंतर की हत्या है और ऐसी गत्विद्यों में लिफ्ट होना राजस्तान की जनता के हित्मे नहीं है इस कोरोना के काल में उन्होंने एक मारमिक अपील किती तमाम विदायकों से तो कहीना के ये भी एक असर मैं समस्तकता हूँ कि विदायकों पर कहीना के इस चीज़ का भी असर हुआ हो और जिस परकार से राजस्तान सरकार ने इस पूरे कोरोना काल में जो काम किया है उसको बार-बार मुखेमित्रिय शोगलो कहते रहे और वही अपीली उस पत्तर की माद्यम से उन्होंने की तो ये भी एक बड़ा कारण है लेकिन जो आला कमान है उनकी भी कहीना कहीं इसमें बड़ी भूमिका है जिस प्रकार से अब जो दोर जिस दोर से कॉंग्रेस गुजर रही है राजस्तान ने जिस प्रकार से कॉंग्रेस ने वापसी की लेकिन ऐसे में अगर विपक्स को मोका दिया जाता है तो ये कॉंग्रेस के लिए कहीना कहीं एक बड़ी चुनोती हो सकती थी कहीं ना कहीं जिस परकार से लगातार कोंग्रेस टूट रही थी और बड़ी मुश्किलों से मजबूत हुई मद्यपर्देश में सरकार बनी राजस्तान में सरकार बनी पंजाम में सरकार बनी मद्यपर्देश में सरकार जा चुकी थी और राजस्तान में सी इस्तिती होती तो तो कही ना कही कॉंग्रेस के लिए आगामे दिनों में और बड़ी चोनोतिया हो सकती थी लेकिन राहूल गांधी ने जिस परकार से एन वक्त पर ये मोर्चो समाला जब पूरी तरह से लग चुका था कि अब कही ना कही पूरी तरह से जो बात है वो बहुत आगे जा चुकी ह और अब शाहिद समझो था बहुत मुस्किल होगा क्योंकि जो सियासी पंडित है वो भी ये कह रहे थे कि अब पाइलट की वापसी बिलकुल नामुम्किन है तमाम विदायकों की वापसी अब नामुम्किन है अब कही ना कहीं जो राजस्तान की सियासत में जो होगा वो कही उससे पहले ही इस पूरे गटना करम पर अब विराम लगता हो नजर आ रहा और यह कहीं न कहीं अगर यह लगता है तो यह कोंग्रेस हाई कमान की बड़ी जीत होगी जो लगातार सवाल खड़े कर रहे थे आला कमान पर की कहीं कहीं समझा इसमें कमी रही आला कमान की कहीं कमी जिस प्रकार से सामंजे से नहीं मिठा पाए तो अगर ये पूरी तरह से कयास लगा जा चुके थे सियासी गलियारों में और विपक्स जिस प्रकार से विपक्स की जो बोड़ी लेंग्वेश ती लगातार बीजेपी ने भी राजस्तान में जो रणनीती बना ली थी बाड़ की जीत होगी उनके आला कमान की उनके फैसलों की जी बिल्कुल तो पिंटु सिंग यह माना जा सकता है कि आला कमान ने पिसली बार जो गलतियां हुई मद्यप्रदेश में जिसकी वज़े से सरकार गवानी पड़ी कोंग्रेस को उन गलतियों से सीख लेते हुए समय पे आल पाजस्तान में तो यह जो दिन है यह बड़ा महत्पूर्ण है क्योंकि यहां तो बहुत आगे निकल चुकी थी बात हर कोई यह मान रहा था कि करीब एक मैने से ज्यादा समय बीच चुका है बयान बाजी बहुत निचली इस्तर पर जा चुकी थी और कहीं न कहीं बाचीत क जो एक जो मीडियम था वो पूरी तरह से तूड़ चुका था आज के दिन की यह उमीद शायद ही किसी को थी क्योंकि जो लगातार इंतजार सुप्रिम कोट की सुनवाई था बसपास के जो विदाइक जिनोंने जो कॉंग्रेस में मर्ज हुए थे और जिनके विले को चुन जो गलों से मुलाकात करेंगे ये शायद विपक्ष को तो इस बात का बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था उन लोगों को जो सरकार गिराने की कोशिश करें थे बिल्कुल पिंटू सिंग तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया तो जैसल मेर से हमारे समवादता पिंटू सिंग नरू का जुडे थे जिनोंने राजस्तान की सियासत को लेकर लेटेस्ट अपडेट दी है इस वक्त बड़ी खबर आपको बता रहे हैं राजदानी जैपूर से इस वक्त की बड़ी खबर विधायक भमरलाज शर्मा मुलाकात के बाद CMR से रवाना हो चुके हैं इस वक्त की बड़ी खबर अचानक शाम को विधायक भागी विधायक माने जा रहे थे पाइलेट केम्प के विधायक भागी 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 विधायक झाल झाल